हेलो फ्रेंड्स, ये Splendor plus bike है। इस बाइक में पीछे का व्हील का जो swing arm होता है उसके बुश कट चुके हैं। कई लोग इसे झूला भी बोलते हैं। झूला का बुश कट जाने की वजह से पीछे का चक्का सही से नहीं चल पाता, इसलिए हम इस बाइक में झूले का बुश रिप्लेस करने वाले हैं, उसको चेंज करने वाले हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि पीछे का व्हील का जो झूला होता है उसके बुश कैसे चेंज किए जाते हैं। और फ्रेंड्स, आप मेरे चैनल पे नहीं आए हैं और आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि आपको बाइक के रिलेटिव ऐसी वीडियो मिलती ही रहेगी। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं झूले में कितनी प्ले हो चुकी है, झूला कितना हिल रहा है। हमने एक्सेल की नट भी फुल टाइट कर दी, फिर भी इस झूले में प्ले हो चुकी है। इसका मतलब ये है कि इसका बुश कट चुका है, बुश का रबर ख़राब हो चुका है। ये बुश कट जाने की वजह से पीछे का चक्का भी सही से नहीं चल पाता। और फ्रेंड्स, आपकी बाइक में भी ऐसी प्रॉब्लम है तब आपको झूले का बुश रिप्लेस करवाना ही होगा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको पीछे की तरफ इसकी प्ले दिखाता हूँ। आप वीडियो में देख सकते हैं कितनी ज़्यादा झूले में प्ले हो चुकी है। आगे की तरफ आपको इतनी ज़्यादा प्ले नहीं देखने को मिलेगी, लेकिन आप पीछे से देखोगे तब आपको महसूस होगा कि कितनी ज़्यादा झूले में प्ले है। फ्रेंड्स, आपको झूले का बुश चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको झूला खोलना होगा। अब आपको झूला खोलने के लिए कौन-कौन सा पार्ट भी खोलना होगा उसके बारे में मैं आपको वीडियो में आगे दिखाता हूँ। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको दोनों साइलेंसर की 10 मिलीमीटर की दोनों आपको नट ओपन कर लेनी है। बाद में आपको साइलेंसर का जो यहाँ पे एक बोल्ट लगा हुआ होता है उसको भी आपको निकाल लेना है। और फ्रेंड्स, अब आपको साइलेंसर को पूरा बाहर निकाल लेना है। अब आपको इसकी साइड पैनल को भी निकाल लेना है। यहाँ पे आपको 12 मिलीमीटर का फुटरेस्ट क्लैंप का भी बोल्ट ओपन कर लेना है। अब आपको एक्सेल की 19 मिलीमीटर की नट ओपन कर लेनी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको एक बात का खास ध्यान रखना है। यहाँ पे जो एक्सल में वॉशर लगा हुआ होता है उसको आपको झूला फिटिंग करते टाइम ज़रूर लगाना है। इसको आप छोड़ देंगे तो आपका झूला हार्ड हो जाएगा और झूले का बुश और उसकी एक्सल कट जाएगी। फ्रेंड्स, अगर आपका ये वॉशर कहीं पे खो चुका है या गुम हो चुका है तब आपको इससे बड़ी साइज़ का वॉशर नहीं लगाना है, क्योंकि आप बड़ी साइज़ का वॉशर लगा देंगे तभी भी आपका झूला हार्ड हो जाएगा और इसकी एक्सेल और उसके बुश कट जाएंगे। फ्रेंड्स, अब आपको 14 मिलीमीटर का ये पीछे का शॉकर का बोल्ट और उसका वॉशर निकाल लेना है।
अब हम यहाँ पे डब्ल्यू डी फोर्टी स्प्रे लगाने वाले हैं, क्योंकि ब्रेक रोड के जो थ्रेड होते हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा जंग लग चुका होता है। अब हम ब्रेक रोड की नट को ओपन कर लेंगे और ब्रेक रोड के जो बुश और उसकी नट को वापस ब्रेक रोड में ही लगा देंगे, क्योंकि वो कहीं गुम ना हो जाए। अब हम यहाँ पे शॉकर को भी निकाल लेंगे और हम झूले में से ब्रेक रोड की स्प्रिंग को भी निकाल लेंगे। अब हम चेन कवर की साइड का साइड पैनल ओपन कर लेंगे, उसको बाहर निकाल लेंगे। अब हम चेन कवर के चारों के चारों बोल्ट को ओपन कर लेंगे और चेन कवर को बाहर निकाल लेंगे। अब हम आगे का जो चेन का स्प्रोकेट होता है उसका जो कवर होता है उसके दो एट मिलीमीटर के बोल्ट ओपन कर लेंगे और कवर को बाहर निकाल लेंगे। अब हम चेन का लॉक निकाल के चेन को भी बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हमें झूले का रबर निकाल लेना है। ये रबर झूले को और चेन को प्रोटेक्ट करता है। अगर ये रबर नहीं होगा तो आपका झूला और चेन दोनों कट जाएगी और बहुत ही ज़्यादा साउंड करेगी। और ये रबर होने की वजह से आपका झूला कटेगा नहीं और आपकी चेन भी सही से चलेगी, वो भी घिसेगी नहीं। उसके बाद हमें ये सारी गार्ड का बोल्ट निकाल लेना है, जो कि 12 मिलीमीटर का होता है। उसके बाद हमें सारी गार्ड का दूसरा बोल्ट लूज़ कर लेना है, उसको पूरा नहीं खोलना है और सारी गार्ड को नीचे की तरफ झुका लेना है। और हमें यहाँ पे दूसरी साइड भी शॉकर का बोल्ट और उसका वॉशर बाहर निकाल लेना है और शॉकर को भी बाहर की तरफ निकाल लेना है। यहाँ पे दूसरी साइड फुटरेस्ट क्लैंप का 12 मिलीमीटर का बोल्ट हमें ओपन कर लेना है। अब हम हैमर की मदद से एक्सल को बाहर निकाल लेंगे। अब हमारा ये झूला बाहर निकल चुका है। कंपनी इसे swing Arm भी बोलती है। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं बुश में कितनी ज़्यादा प्ले हो चुकी है, बुश का रबर कितना ज़्यादा कट चुका है। अब मैं आपको एक्सेल डाल के दिखाता हूँ कि इसमें कितनी ज़्यादा प्ले हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा इसमें प्ले हो चुकी है, ये कितना हिल रहा है। और फ्रेंड्स, आप सभी से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूँ, किसको मालूम है कि ये बुश किस वजह से कट जाता है, ये बुश क्यों ख़राब हो जाता है? अगर किसी को मालूम है तो वो मुझे कमेंट करके बताइए कि किस वजह से ये बुश कट जाता है और ख़राब हो जाता है।
फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको बुश कैसे निकालना है। सबसे पहले आपको नया बुश ले लेना है, उसका डायमीटर नाप लेना है। उसका जो डायमीटर होगा उससे थोड़ा सा ही कम डायमीटर का आपका लोहे का एक्सेल का रोड ले लेना है और मैं आपको वीडियो में दिखाता हूँ उस तरह आपको ठोकना है, जिसकी वजह से आसानी से बुश निकल जाएगा। फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं बुश कितनी आसानी से निकल गया। दूसरी साइड भी हमें बुश इसी तरह से निकालना है। दूसरी साइड का मैं वीडियो आपको नहीं दिखाऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखाता हूँ आपको नए वाले बुश किस तरह लगाने हैं। सबसे पहले आपको नए वाले बुश में ऑयल लगा देना है। उसके बाद आपको हैमर की मदद से बुश को ठोकना है, बुश आसानी से अंदर चला जाएगा। और आपको दूसरी साइड भी इसी तरह से लगाना है और आपका बुश आसानी से लग जाएगा। फ्रेंड्स, हमने जिस तरह से झूले को खोला था उसी तरह वापस फिटिंग कर देना है। और फ्रेंड्स, आप वीडियो में देख सकते हैं झूले के बुश में अब किसी भी प्रकार की प्ले नहीं है, झूला अब अच्छे से काम करेगा। और फ्रेंड्स, इन सभी का टोटल खर्चा सिर्फ तीन सौ रुपये का आया है। फ्रेंड्स, आप भी मेरी वर्कशॉप पे काम करवाना चाहते हैं तो आप मेरी वर्कशॉप पे आ सकते हैं। मैं अपने वर्कशॉप का एड्रेस अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप डिस्क्रिप्शन में वर्कशॉप का एड्रेस जान के मेरे यहाँ काम करवाने आ सकते हैं। मैं आपको बाइक का अच्छा काम करके दूंगा।